Hello everyone, welcome to OnlyIAS। देखो, आपके लाइफ में कितना भी बड़ा ऑब्स्टिकल हो, क्या आप उससे डर जाते हो, हार जाते हो और जीना छोड़ देते हो क्या? नहीं, आप उसके लिए सॉल्यूशन लेते हो, है ना। सॉल्यूशन कैसे? चलो एक एग्जांपल लेते हैं। मान लो कि आप कहीं बाहर पढ़ने के लिए गए हो और अचानक से आपको पता चलता है कि आपके पेरेंट्स आपके रूम पर आने वाले हैं। अब यूजुअली जो स्टूडेंट्स होते हैं वो अपने रूम को बहुत गंदा छोड़ रखते हैं, कुछ लोग सही भी करते होंगे, बट हाँ मोस्ट ऑफ द लोग ऐसे ही रखते हैं। पता चलता है, अगर सोचो कि ये आपको पता चल जाए एक हफ्ते पहले, या फिर अभी पता चल जाए आपको एक दिन पहले, और एक पता चल जाए आपको अब भी आधे एक घंटे में पेरेंट्स हमारे आने वाले हैं, क्या तीनों केसेस में आप अपने रूम की सफाई नहीं कर सकते हो? कर सकते हो। इट ऑल डिपेंड्स अपॉन कि आपके पास टाइम कितना है और आप कितना स्मार्ट सॉल्यूशंस फाइंड कर सकते हो। समझ लो सिंपली यही है पूरा का पूरा यूपीएससी प्रिपरेशन भी हमारा। इसमें क्या होगा कि जितना टाइम हो आपके पास, ऑब्स्टिकल कितना भी बड़ा हो, इररेस्पेक्टिव ऑफ इट, आप स्मार्ट सोल्यूशन फाइंड कर ही लेते हो और आप सक्सेस पा ही जाओगे। ठीक है, इसी चीज़ को फुलफिल करने के लिए या ओनली आईएएस के एक सपोर्ट में ओनली आईएएस एक प्रोग्राम लॉन्च कर रहा है जिसका नाम है तेजस। तेजस जो है वो आपके प्रीलिम्स एग्जाम्स को क्लियर करने में हेल्प करेगा। ये हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम्स में अवेलेबल है और इसका पूरा प्लान्ड डॉक्यूमेंट अभी हम आज ही देखेंगे और साथ ही साथ इस वीडियो के Description में भी आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। अच्छी बात इसमें यह है कि चूंकि 27 जून को हमारा पेपर है तो अप्रोक्सीमेशन में मई के मंथ में, मतलब मई एंड तक हम अपना कोर्स एनी हाउ फिनिश कर देंगे। आपके पास स्टिल अप्रोक्सीमेशन में एक मंथ का टाइम बचेगा जिसमें आप फुल फ्लेजेड फॉर्म में अपनी रिवीजन कर सकते हो एक बार दो बार। ठीक है, तो ये एक फुल फ्लेजेड प्रोग्राम है। कुछ इसके बारे में छोटी-छोटी डिटेल्स हम देखते हैं। बहुत सारे लोगों की क्वेरीज आई थी अभी हमारे पास कि इसके कुछ डिटेल्स के बारे में हमें पता नहीं है, कैसे ज्वाइन करना है, क्या-क्या चीज़ें हैं और कैसे हमें हेल्प करेगा। तो उसके बेसिस पर हम एक रफ स्ट्रक्चर क्रिएट करने की कोशिश करते हैं। देखो, इस कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आपको बनना पड़ेगा आइडियल। आइडियल मतलब आपको इनोवेटिव बनना पड़ेगा, आपको डेडिकेटेड होना पड़ेगा, क्योंकि इसका जो शेड्यूल है वो सच में बहुत रिगरस है और जो भी कमज़ोर दिल के लोग हैं इसको ना ज्वाइन करें, क्योंकि ये सच में बहुत रिगरस है। और आप जब ये प्रॉमिस करते हैं, आप समझिए कि जब आप तेजस ज्वाइन कर रहे होंगे तो सेम टाइम पर आप ये प्रॉमिस कर रहे होंगे हमसे, अपने आप से, अपने पेरेंट्स से, अपने फ्रेंड्स से कि मैं इस प्रोग्राम के साथ साथ अपनी पूरी लगन के साथ इस एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए पूरी मेहनत करूँगा, सभी पॉसिबल वेज, मीन्स जो भी मुझे लग सकते हैं वो सब करने के लिए मैं तैयार हूँ। तो डेडिकेशन आपका बहुत इंपॉर्टेंट होना चाहिए। आप एंथुसियास्टिक होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि दो दिन, चार दिन, एक हफ्ते पढ़ लिए, उसके बाद लगा कि अरे अब इस बार तो बहुत मुश्किल है। 2022 एक अच्छा ईयर है हमारे प्रिपरेशन के लिए, तो 2022 चलते हैं, 2021 अपने बस की बात नहीं है। नहीं, बिल्कुल भी नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। 2021 मतलब 2021 है और आप एंथुसियास्टिक होकर उसकी प्रिपरेशन कर सकते हो। देखो, रिजल्ट हमारे हाथ में नहीं है, बट बेशक मेहनत हमारे हाथ में है, तो हमें मेहनत करने से डरना नहीं चाहिए कभी भी।
आप एस्पिरेशनल होने चाहिए कि हमें किसी गोल की तरफ अचीव करना है तो करना है। आप उसके लिए एस्पायर कर रहे हो, बिकमिंग अ सिविल सर्वेंट आपकी एस्पिरेशन है, आप फिर उसके लिए वर्क कर रहे हो। और सबसे आखिरी और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, आप खुद से लॉयल हो। बहुत सारे लोगों को मैंने ऐसा देखा है कि हमारे पास कॉल्स आती हैं, उनका कहना है कि सर मैंने एक लक्ष्मीकांत की जो किताब है ना वो चार बार पढ़ लिया है, लेकिन फिर भी मेरे से क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहा है। क्या ऐसा केस बन सकता है क्या? देखो पॉसिबल नहीं है। अगर आपने चार बार लक्ष्मीकांत पढ़ा है और हाल फिलहाल में भी पढ़ के अगर आपसे क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहा है तो इसका मतलब है कि ये केवल आप अपने आप से झूठ बोल रहे हो कि आपने चार बार पढ़ रखा है। इसको पढ़ना नहीं कहते हैं। आपको एक ही बार पढ़ना है, लेकिन एक बार जब आप पढ़ो तो शिद्दत से पढ़ो, एक एक कॉन्सेप्ट को क्लियर करते हुए। ये नाम गिनाने के लिए नहीं कि आज मैंने चालीस पेज पढ़ लिए हैं, पचास पेज पढ़ लिए हैं और फिर आप खुशी खुशी सारे दोस्तों में बांट रहे हो ये चीज़ को, आज मैंने चालीस पेज पढ़े हैं। किसी दूसरे से बता रहे हो आज मैंने थोड़े बढ़ा के भी बता दिए कि आज मैंने साठ पेज पढ़ लिए, पर लक्ष्मीकांत का एकदम दिमाग खराब हो गया है, बहुत डिफिकल्ट था ये वो, ऐसे कुछ नहीं होगा। आप अपने आप से झूठ नहीं बोलोगे, आप अपने आप से लॉयल रहोगे। अगर इसका आउटपुट पाँच पेज का है, दस पेज का है, तो आप अपने आप से ये चीज़ एक्सेप्ट करवाओगे कि मैंने आज पाँच ही पेज पढ़ा है, नेक्स्ट टाइम पर मैं कोशिश करूँगा या करूँगी कि मैं इससे ज़्यादा चैप्टर्स कवर करूँ। ठीक है, तो इस तरीके से आपको ये पांच क्वालिटीज़ के साथ इस प्रोग्राम में आगे बढ़ना है। प्रोग्राम की डिटेल्स फाइंड करने से पहले एक बार देखते हैं कि हमें ज्वाइन ही क्यों करना चाहिए ये प्रोग्राम। सबसे पहला जो इशू आता है, जैसा कि शुरुआती एग्जाम्पल में भी समझ में आया कि हमें टाइम का एक बहुत बड़ा कंस्ट्रेन हमारे सामने होता है। एग्जैक्टली हमें पता नहीं होता है कि इस लिमिटेड टाइम पीरियड में हमें कौन सा स्मार्ट सोल्यूशन अपनाना है जिससे कि हमारा सिलेक्शन एक अच्छे लेवल पर इंश्योर हो सके, या फिर हम नियर अबाउट अप्रोक्सीमेशन में मेहनत कर रहे हो। ऐसा तो नहीं है कि हमारे हिसाब से तो वो स्मार्ट है लेकिन वो सच में स्मार्ट ना हो, ऐसा कुछ भी हो सकता है। फॉर दोज पर्पसेस यहाँ पर आपके पास एक फुल फ्लेजेड शेड्यूल की बात होती है। शेड्यूल ऐसा कि आज क्या पढ़ना है, कल क्या पढ़ना है, केवल इतना ही नहीं, दो महीने बाद उस पर्टिकुलर दिन आप ट्वेंटी फोर्थ डे कौन सा पढ़ रहे होगे, आप वन हंड्रेड वन्थ डे कौन सा पढ़ रहे होगे, वन हंड्रेड फर्स्ट होता है, सॉरी <laughs> वन हंड्रेड फर्स्ट डे आप कौन सा पढ़ रहे होगे। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए पहले से ही। ठीक है, तो ये जो एंग्जाइटी होती है आपके अंदर टाइम मैनेजमेंट ना कर पाने की और एग्ज़ाम पास आते जा रहा है आते जा रहा है और आप कुछ नहीं कर पा रहे हो, इसी टेंशन और उधेड़बुन में बने हुए हो कि करना क्या है, इससे छुटकारा मिल जाएगा तेजस के साथ और टाइमली कंप्लीशन की श्योरिटी मिलेगी। दूसरी चीज़ गाइडेंस और मोटिवेशन। बहुत बार होता है ना कि हम एक महीने पढ़ते तो हैं बट फिर हार जाते हैं, हमें एक मोटिवेशन की ज़रूरत होती है। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है कि आपको रोज़ मोटिवेशन मिल रहा है क्योंकि आपके पास एक रोज़ बड़ा सा शेड्यूल है और इस बड़े से शेड्यूल को आपको रोज़ क्वालिफाई करना है। इट्स लाइक अ लैडर या फिर स्टेप्स हैं ये। एक अल्टीमेट एम को पाने के लिए आपको छोटे छोटे स्टेप्स रोज़ क्लियर करने पड़ेंगे, तब जाके आप इस बड़े एम को हिट कर पाओगे। तो यहाँ पर रोज़ मोटिवेशन मिलेगा आपको इन लेक्चर्स की मदद से, गाइडेंस तो मिल ही रही है। ठीक है, तीसरा सबसे बड़ा कंपोनेंट इसका आप देख सकते हो कि एक मेजर हर्डल जो आजकल के दिनों में देखने को मिल रहा है वो है CSAT का। CSAT के लिए बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं, पता नहीं चलता है कि कौन से पोर्शंस को करना है। CSAT के लिए कुछ सिंपल से मंत्रा है। सिंपल सा मंत्रा इस हिसाब से है कि आप केवल इतना समझिए कि आपको 33% स्कोर करना है। आप अपने स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स पकड़ सकते हैं कि हाँ मेरा ये स्ट्रॉन्ग पॉइंट है। इसके बाद आप ये देख सकते हैं कि इस चैप्टर में मैं थोड़ा ईजी वे में क्वेश्चन सॉल्व करने की स्ट्रैटेजी को अपना सकता हूँ। आप उन चैप्टर्स को कर सकते हो। तो वैसे वैसे चैप्टर्स मिलेंगे कहाँ पर, उनको तो सिलेक्ट करना पड़ेगा। वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल सकती हैं। चौथा इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो छोटी छोटी चीज़ें आती हैं ना, इकोनॉमिक सर्वे है, बजट है, ये सारे ऐसे पोर्शंस हैं जिनका एक मेजॉरिटी ऑफ द पोर्शन हमारे एग्जाम में पूछा जाता है। या फिर इकोनॉमी की अगर हम बात करते हैं तो एक मेजर सेक्शन हमारे इकोनॉमिक सर्वे, बजट, इन सबसे होता है। उन सब का भी फुल और वाइड कवरेज मिल जाएगा आपको। साथ ही साथ यहाँ पर एक बड़ा कंपोनेंट है उड़ान का। आप सब लोगों ने हमारे टेलीग्राम चैनल के through, Telegram channel only IAS nothing else, जिन्होंने नहीं ज्वाइन किया है आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पर हमने अभी तक तो दो ही बुकलेट शेयर की है उड़ान की, बाकी यूट्यूब की मेंबरशिप पर आप देख सकते हो, वो एक अलग मुद्दा है। फिलहाल यहाँ पर उड़ान एक ऐसा quick and comprehensive revision series है जो आपके रिवीजन में मदद करता है। तो आप तेजस के अंदर इस उड़ान सीरीज के सारे बुकलेट्स को भी पा सकते हो। इसके अलावा एक बहुत ही ज़्यादा बड़ा कंपोनेंट है हमारा, हालांकि ये जो एक कंपोनेंट है इसको हम अलग से भी अभी हाल फिलहाल वाले दिनों में लॉन्च करेंगे, जिससे कि जो सबसे बड़ा टेंशन है ना इस पूरे Prelims को क्लियर करने का, वो है Current Affairs. Current Affairs के इतने सारे सोर्सेस आपके सामने होते हैं कि आप खुद में कंफ्यूज होते हो कि कौन सा पढ़ना है, कौन सा छोड़ना है, कितना पढ़ना है, कब से कब तक का पढ़ना है। बहुत सारे डाउट्स होते हैं सभी के मन में। उन सबको कवर करने के लिए कंप्लीट Current Affairs का कोर्स इसके अंदर इंक्लूड होगा। उसमें लिमिटेड लेक्चर्स होंगे हर एक सब्जेक्ट के जो भी Prelims ओरिएंटेड हैं और ये हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। उनकी आपको सेपरेट लेक्चर्स के साथ साथ एक उड़ान प्लस के बुकलेट्स भी मिलेंगे। ये जो उड़ान प्लस है ना, ये उड़ान प्लस आपके Current Affairs से रिलेटेड होगा। ये जैसे एक साल का Current Affair पूरा कवर करेगा सब्जेक्ट वाइज, ठीक है। तो पतली पतली बुक्स जैसे उड़ान की आई है ना, उसी तरीके से ये उड़ान प्लस भी इसी Current Affairs का एक हिस्सा होगा और साथ ही साथ इसके क्लासेस भी अलग से चलेंगे, ठीक है। तो हमारा तेजस का जो शेड्यूल अभी मैं आपके साथ शेयर करूंगा उसमें तो नॉर्मली हम Static Portion के शेड्यूल को कवर कर ही रहे हैं, लेकिन इस Current Affairs के पोर्शन में हम जो कि एक लेटर स्टेज में स्टार्ट करेंगे, जिससे कि हमारा एक majority of the portion cover हो। फॉर एग्जाम्पल हम स्टार्ट कर सकते हैं मार्च के एंड से, ठीक है, जिससे कि आपका Current Affair वाला पोर्शन तुरंत के तुरंत तैयार हो। शुरुआती दिनों में दो से ढाई महीने आप अपने बेसिक्स पर फोकस करिए और उसके बाद हम Current Affairs को एकदम से स्पीड अप करके पढ़ लेंगे, जिससे कि ये पूरा का पूरा Current Affair प्लस स्टैटिक दोनों कवर हो जाएगा। तो एक ओवरऑल मैं बोल सकता हूँ कि एक फुल पैकेज है जिसके बेसिस पर आप इस प्रोग्राम को ज्वाइन कर सकते हो। छठवां और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि जब तक आप अपने आप को टेस्ट नहीं करते हो तब तक आप ये नहीं समझ सकते कि प्रिपरेशन कैसी चल रही है। वही लॉयल होने की बात होती है। अगर आप खुद से लॉयल नहीं हो, ठीक है, तो आप इस टेस्ट को ले लो। ये आपकी लॉयल्टी की तरफ इशारा कर देगा। क्यों? क्योंकि आपको ये एग्जैक्ट नंबर दिखाएगा कि आपकी तैयारी किस लेवल तक पहुंच चुकी है। तो यहाँ पर आपको ऐसे क्वेश्चंस मिल जाएंगे। इसके बाद हर वीकली जितने भी एक हफ्ते में हमने Monday to Saturday चीज़ों को पढ़ा होगा उसका वीकली टेस्ट आपको संडे को मिल जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर जो हम CSAT की बातें कर रहे थे, वो CSAT एक ऐसा प्रोग्राम होगा जिसमें आपको इकट्ठे सारे लेक्चर्स हम अभी के अभी पब्लिश कर देंगे। तो ये आपके ऊपर है कि आप CSAT के लेक्चर्स को अपने कितने स्पीड से देखते हो, कौन-कौन से टॉपिक्स देखते हो जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आपके लिए सहूलियत वाले हैं। तो आप कस्टमाइज्ड वे में CSAT को कवर कर सकते हो। तेजस प्रोग्राम के बारे में आपको और थोड़ी सी डिटेल, मतलब इन्हीं पॉइंट्स को समराइज़ कर सकते हैं हम एक सिंगल स्लाइड पर कि आपको ये कुछ मेजरली ऐसे 6-7 कंपोनेंट्स मिलने वाले हैं जो कि अल्टीमेटली आपको यहाँ तक पहुँचाएंगे। ठीक है, फिलहाल इसके शेड्यूल की बात करते हैं तो शेड्यूल कुछ इस हिसाब से है। ये सारे शेड्यूल के PDF फॉर्मेट आपको नीचे यहीं इसी वीडियो के नीचे Description लिंक में अटैच्ड मिलेंगे। यहाँ पर आप तेजस को देख सकते हो, यहाँ पर हर एक दिन कितने लेक्चर्स चलने वाले हैं आप इसको देख सकते हो। टाइमलाइन की अगर आप बात करते हो तो अप्रोक्सीमेशन में आप एक लेक्चर को फोर्टी मिनट से सिक्सटी मिनट के बीच में आप देख सकते हो। ठीक है, तो अप्रोक्सीमेशन में पाँच से छः घंटे की क्लासेस आपकी रोज़ चलेगी शुरुआती दिनों में। शुरुआती दिनों की मतलब है कि अप्रोक्सीमेशन में अगर हम बात करें तो आपका आएगा लगभग लगभग शेड्यूल यहाँ तक पच्चीस अप्रैल के आसपास, जहाँ पर हम लोग इकोनॉमिक सर्वे के साथ साथ चार सब्जेक्ट के ऊपर फोकस करने लगेंगे। ठीक है, आप ये बोल सकते हो कि तेरह अप्रैल के बाद से हम अपने लेक्चर्स को थोड़ा सा शॉर्ट करेंगे। शुरुआत में पाँच लेक्चर्स करेंगे, फिर फाइनली धीरे धीरे आते आते हम चार लेक्चर्स तक भी पहुँचेंगे। क्यों? क्योंकि आपको रिवीजन भी तो करना है अपना। ठीक है, तो रिवीजन के लिए भरपूर टाइम है। बात इतनी सी है कि जितना जल्दी जितना तेज़ी से मेहनत करेंगे हम अभी, उतना ही फ्रूटफुल रिजल्ट निकलने वाला है। इसीलिए इसको डिक्रीजिंग ऑर्डर में हमने सेट किया है। डिक्रीजिंग ऑर्डर का मतलब ये रहेगा कि हम सबसे पहले सबसे ज़्यादा मेहनत करेंगे और धीरे-धीरे इधर मेहनत करना कम करेंगे, जिससे कि हम अपने रिवीजन को धीरे-धीरे इंक्रीज़ कर सकें। ठीक है, तो ये ग्रेजुअल प्रोसेस होगा जिसके बेसिस पर हम इन सभी चीज़ों को डील कर रहे होंगे। साथ ही साथ आप इसमें कुछ और भी कंपोनेंट्स देख सकते हो, जैसे कि इंडिया ईयर बुक है, इसके बाद गवर्नमेंट स्कीम्स है। ऐसी हर एक चीज़ जो कि Prelims में पूछी जा सकती है वो इस एग्जाम में कवर की जाएंगी। ठीक है, यहाँ पर गवर्नमेंट स्कीम्स वगैरह भी सब कुछ आ गए। और फिलहाल इस पूरे चीज़ों को ज्वाइन कैसे करना है, बहुत ही सिंपल सा है। आपको जाना है video dot only I S dot in पर, यहाँ पर आप देख सकते हो, और ये एक पेज खुल के आएगा आपके सामने। यहाँ पर दो ऑप्शंस हो सकते हैं, एक तो लॉगिन का ऑप्शन डायरेक्टली है, आप फिलहाल इसको अवॉइड करिए, आप इसको स्क्रॉल करिए, स्क्रॉल करके आप पहुंच जाएंगे नीचे कोर्सेज पर। कोर्सेज में सबसे पहला ऑप्शन है आपका तेजस का।
आपको इसे ही ज्वाइन करना है। इसके लिए आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप इस पेज पर पहुंचोगे जहां पर आप बाय नाउ करने से पहले आप साइन इन करना पसंद करोगे या फिर बाय नाउ पे क्लिक करने के बाद आपको डायरेक्टली इस पेज पर रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा। तो अगर आप नए हैं तो सबसे पहले आप साइन अप करिए। अगर आप ऑलरेडी साइट पर विजिट कर चुके हैं तो आप नॉर्मली अपने ईमेल और पासवर्ड से साइन इन कर लीजिए, नहीं तो आप नए अकाउंट के लिए साइन अप कर दीजिए। सिंपल सा है बस। इसके बाद आप परचेस करिए और आपके कार्ट में ये ऐड होगा और आप पेमेंट कर सकते हो किसी भी ऑनलाइन मेथड से और आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। तो फिलहाल एक तो ये पूरा मेथड रहा है। और तेजस की अगर हम बात करें तो इसका फाइनल कॉस्ट जो है वो 12,700 तो आप लोगों ने देख ही लिया है। इसमें 18% जीएसटी ऐड होगा और ये फाइनल कॉस्ट आपकी पड़ेगी 14986 की, ठीक है। तो बस इतना ही था इस वीडियो में। जो भी इंटरेस्टेड हैं इस पूरे प्रोजेक्ट को हमारे साथ कंटिन्यू करने के लिए वो इस बैच को डेफिनेटली ज्वाइन करें। और भी आपके जो भी डाउट्स आते हैं आप हमें Info@onlyias.com पर मेल करके ज़रूर से बताएं या फिर आप हमें डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं 7007931912 पे, ठीक है। तो ये नंबर्स हैं और ये मेल आईडीज़ हैं, आप हमसे डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं इस प्रोग्राम से रिलेटेड कोई भी डाउट हो उससे लिए। तो बस आज के डिस्कशन में इतना ही था। आशा करता हूँ कि ये पूरा सेशन आपको तेजस प्रोग्राम को अच्छे से समझने में हेल्प किया होगा। Thank you very much for listening it very patiently friends. Have a nice day.